बॉलिवोड में एक से बढ़कर एक खुबसूरत एक्ट्रेस है जो एक फिल्म के करोडो रुपए लेती है आज हम आपको बॉलिवोड की पांच सबसे जाता फीस लेने वाली हिरोईन के बारे में बताने जा रहे हैं जो अपनी एक फिल्म के लिए करोडो रुपए लेती है वैसे तो बॉलिवोड में बहुत से ऐसी हिरोईन हैं जिन्होंने अपने टैलेंट के दम पर काफी उपलब्दी हासिल कर ली है और इनकी गिंती बॉलिवोड की टॉप फाइव हिरोईन में होती है ये बॉलिवोड हिरोईन अपनी खुबसूर्ती और एक्टिंग के जरिये अपने फैंस के दिलों में राज कर रही है इन बॉलिवोड एक्ट्रेस के सोशल मीडिया पर लाखों फैंस हैं तो आएए जानते हैं कि 2023 में बॉलिवोड की हाइएस पेड अक्ट्रेस कौन सी है इस लिस्ट में सबसे ज़्यादा फीस लेने वाली हिरोईन दीपिका पादुकोन सबसे पहले स्थान पर है दीपिका पादुकोन ने बॉलिवोड में फिल्म ओम शान्ती ओम के साथ एंट्री की थी इसके बाद दीपिका ने बाजिराओ मस्तानी, पीकू और पदमावत जैसी कई ब्लॉक्वस्टर फिल्मों में काम किया दीपिका पादुकोन एक फिल्म के लिए लगबग 29 करोड रुपई चार्ज करती है इस लिस्ट में दूसरी सबसे ज़्यादा फिस लेने वाली हिरोईन कंगना रनौत है कंगना रनौत एक बेहधी लोगप्रिया अभिनेत्री है फिल्म गैंक्स्टर से अपने करियर की शुरुआत करने वाली कंगना अब तक बॉलिवुड में बहुत सी हिट फिल्में दे चुकी है बॉलिवुड की कुईन कंगना रनौत ने बॉलिवुड में मनी करने का तनुवेट्स, मनु सीरीज और कुईन जैसी सुपर हिट फिल्में दे है कंगना रनौत एक फिल्म के लिए करीब 25 करोण रुपई चार्ज करती है लिस्ट में तीसरी सबसे अधिक भुकतान पाने वाली एक्ट्रेस प्रियंका चोपडा है प्रियंका चोपडा बॉलिवुड ही नहीं बलकि हॉलिवुड की भी लोग प्रिय अभिनेत्री है वे इंस्टग्राम पर सबसे अधिक फॉलो की जाने वाली अभिनेत्रियों मैंसे एक है प्रियंका चोपडा एक फिल्म के लिए करीब 22 करोड रुपे चार्ज करती है और इस लिस्ट में एक्ट्रेस करीना कपूर चौथे स्थान पर है करीना कपूर बॉलिवोड इंडस्री की जाने मानी एक्ट्रेस है करीना कपूर ने साल 2000 में आई फिल्म रिफ्यूजी से अपने करियर की शुरुवात की थी इसके बाद करीना कपूर ने कभी खुशी कभी गम, बॉडिगार्ड और जम्वी मेट जिसी फिल्मों में काम किया है करीना कपूर एक फिल्म के लिए करीब 22 करोड रुपे चार्ज करती है इस लिस्ट में अब हम बात करेंगे कट्रीना कैफ की कट्रीना कैफ बॉलिवोड की जानीवानी एक्ट्रेस है कट्रीना कैफ टाइगर जिन्दा है धूमत्री जैसी फिल्मों की सक्सेस के बाद एक फिल्म को करने के लिए करीब 15 करोड रुपे चार्ज करती है